क्षेत्र में बहुत जगह घूमे होंगे, आपको क्या लगता है पब्लिक का मोमेंट क्या लगता है?
बिल्कुल एम की तो एकदम समझिए कि जो नीलम देवी है जिनका सातवें नंबर पर रेल इंजन छाप चुनाव मिला है, माने इनके टक्कर में कोई है ही नहीं है। ये मात्र एक ऐसी कैंडिडेट है कि एक नंबर पर पॉपुलर है, ये आगे की तरफ माने बढ़ रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं चंद्रशेखर कुमार और आप देख रहे हैं Metro Bihar News और प्रकाश वाणी। मैं इस वक्त मझौली पंचायत में एक ऐसे प्रत्याशी के पास हूं जो जिला परिषद क्षेत्र संख्या दो से जिला परिषद पद पे खड़ा है और ये एक शिक्षित शिक्षित परिवार से हैं और शिक्षित लोग हैं, पेशे से शिक्षक भी हैं। तो आइए इनसे जानते हैं इनका क्या सोच है क्षेत्र के लिए, क्या करना चाहते हैं और किस पद पे खड़ा है। जी मैडम, आप अपना परिचय दीजिए।
जी, मेरा नाम नीलम देवी है और मैं जिला परिषद का उम्मीदवार हूँ और मेरा रेल इंजन छाप
चुनाव चिन्ह है,
चुनाव चिन्ह है सात नंबर पर।
ये बताइए, आप जिला परिषद में खड़ा हैं तो क्षेत्र के लिए या महिलाओं के लिए क्या विकास करना चाहते हैं?
मैं यही कहूँगी कि गरीब, जितने गरीब औरतें हैं उनको शौच के लिए दिक्कत होती है, जैसे पानी आ जाता है वार्ड में, उस समय दीदी लोग को रोड पर बैठना पड़ता है, शौच नहीं है, उसके लिए हम दीदी लोग को, गरीब लोगों को के लिए बाथरूम बनाए जगह जगह पर और मेरी दीदी को बाहर जाने की ज़रूरत नहीं ना पड़े।
आपके क्षेत्र में शिक्षा का क्या स्तर है? लोग शिक्षित कितने परसेंट लोग हैं?
जो बड़े लोगों हैं वो अपने बच्चों को बड़े स्कूल में पढ़ाते हैं और हम गरीब आदमी हैं, गरीब स्कूल से खोले हुए हैं गरीब आदमी के लिए। और ये मैं यही चाहती हूँ कि गरीब बच्चे मेरे स्कूल में पढ़े, जो भी पैसा दे ना दे, हम अपने तरफ से बच्चों को पढ़ाएंगे, गरीब लोगों को हम देखेंगे और देखभाल करते रहेंगे।
यानी आप जीत जीते या जो भी हो, परिणाम जो भी है, लेकिन आप गरीबों के लिए स्कूल खोले हुए हैं और उसमें पढ़ाते हैं।
हाँ। हाँ, हम पढ़ाते हैं और बच्चों को पढ़ाएंगे अपना तरफ से।
जी ठीक है, ये थे हमारे साथ नीलम देवी जी और इनके बगल में मौजूद हैं इनके पति। इनसे भी जानते हैं क्या ये करना चाहते हैं, क्योंकि महिला सीट होने के कारण लोग महिलाओं को खड़ा कराते हैं, लेकिन काम तो वही करते हैं जिनकी चेहरा जाने पहचाने जाते हैं और उनके हस्बैंड ही काम करते हैं। तो इन्हीं से जानते हैं क्या ये कहना चाहते हैं। जी सर, आप अपना परिचय।
जी, मैं हरिनारायण पासवान और Vaishali के जिला परिषद प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र संख्या दो के सभी जनता जनार्दन, गरीब, बुढ़वा, मजदूर, किसान सभी को सबसे पहले मैं नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं, प्रार्थना करता हूं। मेरा नाम हरिनारायण पासवान है।
आप जिला परिषद प्रत्याशी आपकी वाइफ हैं और आप साथ में उनके साथ हैं। आप ये बताइए, क्षेत्र में घूमते हैं, क्षेत्र में आपको एक ऐसा कोई समस्या बताइए जो गरीबों से जुड़ा हो और जिस पे आप काम कीजिएगा तो वो गरीबों के लिए हो, गरीबों को ये लगे कि यह मेरे लिए कार्य हो रहा है।
देखिए, जैसे कि अभी उम्मीदवार हैं नीलम देवी, जिनका चुनाव चिन्ह रेल इंजन छाप है, सातवें नंबर पर है। उन्होंने अभी आप लोगों को तुरंत बताया है कि हमारे क्षेत्र में सबसे बड़ी समस्या इस बार बाढ़ की आई। सबसे घर में पानी घुस गया जगह जगह लोगों को। और जब हम लोग क्षेत्र में घूमते थे, शाम में स्कूल से आते थे, मैडम मेरे साथ रहती थी, तो सबसे ज़्यादा महिलाओं को देखती थी कि उनके घर पे कहीं भी लेटरिन बाथरूम की व्यवस्था नहीं है। वो रोड पर बैठती थी और रोड पर बैठने के दौरान बहुत सारे जेंट्स लोग वहाँ से गुजरते थे, आते थे, जाते थे, वो देखते थे। लेकिन लेडीज लोग जो है ना, अपने आप को शर्म के कारण वो खड़े हो जाते थे, रोड को छोड़ देते थे, अलग चले जाते थे। ये सबसे बड़ी समस्या इस बार हमको देखने को मिला कि घर में पानी घुस गया, कहीं नाला नहीं बना हुआ था, कहीं पुलिया नहीं बनी हुई थी, और जो पुलिया बनी हुई थी, जो नाला बना हुआ था, वो ढक चुका था। हमारे तरफ से कहीं किसी तरफ के माने व्यवस्था नहीं किया गया था और अपनी किसी सर तरह से गुजर बसर करके आज तक जो है हमारे माने जनता लोग जो है ना आगे की तरफ निकले हैं।
अभी तक जो भी वर्तमान में जिला परिषद थे, उनके द्वारा किए गए कार्यकलाप से आपको क्या महसूस होता है?
नहीं, आज तक तो हमने कई एक जिला परिषद को देखे हैं, है ना। हम अब हाँ, अभी हमें तो कहीं एक कार्य नहीं दिख रहा है कि जिला परिषद द्वारा कहीं एक ठो कार्य भी किया गया हो, कहीं नल माने पुलिया बनाया गया हो, रोड बनाया गया हो, या नाला बनाया गया हो, या स्ट्रीट लाइट लगाया गया हो, या उनके लिए शिक्षा की व्यवस्था की गई हो।
जो वर्तमान में थे उनके बारे में बताएं।
कहीं वो स्कूल में जा कर के किसी जगह हेडमास्टर से पूछे होंगे कि आज आपका टीचर क्यों नहीं आया, आपके बच्चे क्यों नहीं पढ़े, ऐसा कहीं नहीं दिखाई दिया। हमारे यहाँ मदरना में प्राइमरी हेल्थ सेंटर खुली है, है ना। हमने सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं, जो आ, सरकार में थे उनको ला करके प्राइमरी हेल्थ सेंटर को जो मदरना में थी अब उनको चालू कराया गया है। लेकिन चालू कराने के दौरान वहाँ प्रेजेंट में ना कोई डॉक्टर रहते हैं वहाँ पर, ना हमारे पास में वहाँ कोई नर्सेज रहती है। मात्र जो है ना आपको ये आ, सेविका लोग है, सेविका सहायिका लोग है या आशा लोगों पर है, वो प्राइमरी हेल्थ सेंटर टिका हुआ है, है ना। आशा लोग से ही हेल्थ सेंटर चलती है। मैं तो सरकार को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आशा लोग जितने आशा की बहाली किए वो बहाली करके आज हमारे गरीब बुढ़वा को आशा चला रही है। आशा जो है ना हम लोगों को इंजेक्शन देती है, आ करके घर घर समझाती है माताएं बहनों को कि अपने के कैसे रखना है। इस जगह हर जगह जल जमाव हो गया है, अभी समस्या आ गया है कि इतनी मच्छर हो गया है, इतनी बीमारी फैल रही है जल जमाव से, न उसमें कहीं कुछ तरह के डाला जा रहा है दवाइयाँ ताकि उसमें के कीड़ा मरे। लेकिन हमारी आशाएं बहनें हैं वो घर घर घूम करके आ, लोगों को जागरूक कर रही हैं।
आप चुनाव जीतने के बाद क्या करना चाहते हैं?
जी, मैं चुनाव जीतने के बाद मैं तीन चार काम करना चाहता हूँ। सबसे पहला तो काम होगा जो मदरना में हेल्थ सेंटर खुली है उसमें डॉक्टर की ज़्यादा से ज़्यादा हम आगे की ऊपर वाले जो पदाधिकारी हैं उनसे आग्रह करेंगे और रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे मदरना में जो है प्राइमरी हेल्थ सेंटर है उसमें अच्छे डॉक्टर के भेजे, अच्छे नर्सों को भे नर्सेज को भेजे, ताकि हमारे आठ पंचायत के बीच में एक हेल्थ सेंटर है, है ना, और वो ज़्यादा से ज़्यादा आगे की तरफ को एक पहला। दूसरा है कि हम शिक्षा पर ज़्यादा, क्योंकि शिक्षा से हम जुड़े हुए हैं, बच्चों को शिक्षित करते हैं। आज तक भी हमारे स्कूल सरकार ने हमारे पास स्कूल दी है, बड़ी हाई स्कूल भी खुल गई है, लेकिन अभी तक बड़ी हाई स्कूल में टीचर्स नहीं है। हमारे पाँच सात सालों से जब से हाई स्कूल बनी है मात्र एक टीचर दो टीचर से बच्चे पढ़ते हैं वहाँ पर और मैट्रिक की एग्ज़ाम देते हैं, लेकिन पूरी तैयारियाँ बच्चों को नहीं हो पाता है, उनके पास टीचर नहीं है। हमने सरकार के पास पत्र लिखेंगे, लेटर लिखेंगे कि कम से कम हमारे पंचायत, हमारे क्षेत्र में जो आठ पंचायत है उसमें हाई स्कूल में टीचर दिया जाए ताकि बच्चे की भविष्य को सुधारा जा सके। उसके बाद जो हमारे यहाँ प्राइमरी बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे हैं, उनको पढ़ने के लिए जो व्यवस्थाएं हैं यहाँ पर बहुत डल व्यवस्थाएं हैं, है ना। आज भी जितनी सरकार हम लोगों को दे रही है, बच्चों को पढ़ाने के लिए व्यवस्था दे रही है, सुविधा दे रही है, वह बच्चे सबों के पास नहीं पहुंच पा रहा है।
देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में लोग मुखिया के बारे में यही जानते हैं कि इनका इंदिरा आवास या राशन कार्ड देना है, उनके कार्य की और क्या <clears throat> power है ये लोग नहीं जान पाते हैं। और जिला परिषद की बात करें तो ये बहुत कम ही लोग होंगे जो जानते होंगे कि जिला परिषद का क्या पावर है, कौन सा कार्य कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। तो आप अपने मुख से ये बताइए कि जिला परिषद का क्या-क्या कार्य है।
जी, जिला परिषद की जो कार्य है, जितनी एक विधायक की कार्य होती है, जितनी मुखिया की कार्य होती है, जैसे रोड बनवाना है, नाला बनवाना है, शिक्षा को देखना है, स्वास्थ्य को देखना है, आपको स्ट्रीट लाइट लगवानी है, ये सारा व्यवस्थाएं जो है ना वो जिला परिषद के अंदर आता है।
इसका मतलब यही होता है कि मुखिया और विधायक के बीच में आप एक माध्यम है जो क्षेत्र के विकास के लिए मुखिया से बातें करके, विधायक से बातें करके क्षेत्र में विकास करेंगे। यही हुआ ना?
जी बिल्कुल बिल्कुल, आप एकदम सच कह रहे हैं। यही है कि जो मुखिया के अंदर और विधायक के बीच की जो एक क्षेत्र होती है वो एक जिला परिषद का होता है कि दोनों जगह से कॉम्बिनेशन को बना करके अपने क्षेत्र का विकास करें।
आप क्षेत्र में बहुत जगह घूमे होंगे, आपको क्या लगता है पब्लिक का मोमेंट क्या लगता है?
बिल्कुल, एम की तो एकदम समझिए कि जो नीलम देवी है जिनका सातवें नंबर पर रेल इंजन छाप चुनाव मिला है, माने इनके टक्कर में कोई है ही नहीं है। ये मात्र एक ऐसी कैंडिडेट है कि एक नंबर पर पॉपुलर है, ये आगे की तरफ माने बढ़ रहे हैं। जनता जनार्दन, गरीब बुरबा मजदूर सबका इतना अपार, जब हम क्षेत्र में लेकर के इनको घूमते हैं जाते हैं तो कहते हैं कि मैडम आपकी इतनी दिनों से इंतज़ार थी, अब आप आ रहे हैं, हम लोग तो घर से ज़्यादा करके आपका पर्ची लेकर के आ करके क्षेत्र में काम कर रहे हैं, इनके टक्कर में कोई है ये नहीं है, ये मात्र अकेले हैं।
देखिए देखिए सर, ये तो हर प्रत्याशी कहते हैं कि मेरे टक्कर में कोई नहीं है, लेकिन आप ये बताइए कि आप भी यही कह रहे हैं कि मेरे टक्कर में कोई नहीं है, तो इसका कोई खूबी बता सकते हैं जिस कारण से जनता कह रहा है कि ये आपके टक्कर में कोई नहीं है?
जी बिल्कुल, हम बताएंगे। हम बताएंगे कि हमने मझौली से, और मेरी आ, स्कूल चलती है राहीपुर पंचायत में नेशनल किड्स एकेडमी, 2013 में मेरी नेशनल किड्स एकेडमी खुली और प्रतिदिन हम और जो कैंडिडेट है मेरी वाइफ नीलम देवी है ना, प्रतिदिन मझौली से 8 बजे हम लोग रवाना होते हैं, अपने स्कूल के लिए जाते हैं और 3-4 पंचायत पार कर करके वो डेली हम लोग वहाँ पहुँचते हैं और उधर से भी हम आते हैं शाम में। और हर जगह शिक्षा से जुड़े होने के कारण, शिक्षित के कारण हम लोग हर व्यक्ति से मिलते जुलते हैं और सब लोगों से पर्सनल लगाव है मेरा, है ना। ये नहीं कि आज हम चुनाव जीत गए और उसके बाद हम क्षेत्र में दिखाई दिए और हम क्षेत्र में नहीं रहेंगे, ऐसे नहीं हो सकता है। हमने घर घर हैं सर, मेरा पूरा जो 8 पंचायत है, आपको अगर विश्वास नहीं हो तो ज़रा पंचायत को भी जा कर के देख सकते हैं। 8 पंचायत, मेरा तो 16 पंचायत मेरा फैमिली है, है ना। हर सुख दुख में हम उनके घर पर जाते हैं, हर सुख दुख में वो लोग मेरे साथ आते हैं और यहाँ हमारे साथ रहते हैं।
ये अभी आपकी पत्नी नीलम जी जो जिला परिषद की प्रत्याशी, इन्होंने कहा कि हमारे स्कूल में गरीब बच्चों को फ्री में शिक्षा दिया जाता है, तो ये हकीकत कहाँ तक है?
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, हम लोग पैसे लेते हैं, लेकिन आप पता कर सकते हैं मेरे क्षेत्र में जा कर के जितनी बड़े स्कूल में पैसे ली जाती है उसकी आधी पैसे हम लोग अपने स्कूल्स में लेते हैं ताकि गरीब बच्चों की पढ़ाई हो सके। वहाँ पर हमने जा कर के गार्जियन के सामने ये बोलते हैं कि आप ज़्यादा कुछ मत कीजिए, आप अगर 30 दिन कमाते हैं, 30 दिन में का हमको एक दिन का पैसा मेरे स्कूल में दे दीजिए ताकि हम टीचर्स लोगों का, उनका भी जीवन यापन सही से चल सके, उनका भी परिवार चल सके। तीस दिन के कमाई में एक दिन की कमाई आप मेरे स्कूल में दे दीजिए और मैं आपको बच्चे की वैसी शिक्षा दे रहा हूँ जैसे बड़े बड़े स्कूल में हज़ारों रुपये लगा करके लोग पढ़ाते हैं और मैं वैसे टक्कर देता हूँ अपने स्कूल के माध्यम से। आप बच्चे से भी मिल करके कभी इंटरव्यू ले सकते
तीस दिन में एक दिन की आप पैसा मांग रहे हैं, यानी तीन से चार सौ रुपया रोज होता है एक आदमी का, उतना ही आप मांग रहे हैं।
बस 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 रोज होता हाँ।
लेकिन ये बताइए कि बहुत सारे ऐसे परिवार हैं जिनके पास उतना भी पैसा देने के लिए न हो, तो उनके लिए क्या आपका व्यवस्था है?
देखिए, उनके लिए सरकार पैसा हम लोगों के देती है है ना। पच्चीस सैकड़ा में पच्चीस बच्चे को एक क्लास में जो है ना, पांच बच्चे को हम लोगों को फ्री पढ़ाने की जो है ना आ, सरकार मुहैया कराती है और हम लोग एडमिशन करते हैं और उनको पढ़ाते हैं। जी बिल्कुल।
आपके क्षेत्र में सरकारी स्कूल की क्या स्थिति है?
देखिए, हमारे सरकारी स्कूल तो इन दिनों सरकार ने इस पर बहुत सारी ध्यान दी है है ना, ताकि सरकारी स्कूल माने चल सके। तो सरकारी स्कूल में हम देख रहे हैं कि जितनी आठवीं तक का स्कूल है, मिडिल स्कूल है, उसमें लगभग लगभग शिक्षक आठवीं तक में है। लेकिन आठवीं के ऊपर जो सरकार ने हर पंचायत में या कई पंचायत को मिला करके एक में हाई स्कूल खोले, वो इंटर तक की पढ़ाई कराने की जो सरकार ने हम लोगों से वादा किए वो उसमें नहीं है। माने इंटर तक में टीचर्स नहीं है, दसवीं तक में टीचर्स नहीं है। एक दो स्कूल माने टीचर से दसवीं तक की स्कूल चल रही है।
कि आप अपने पंचायत के लोगों को जहाँ तक जानते हैं, अन्य जो भी मुखिया कार्य किए, जिला परिषद कार्य किए, उससे तो आप संतुष्ट नहीं हैं, लेकिन रोड नाला जो भी है इस पे आप क्या कहना चाहते हैं?
अगर हमारे यहाँ इस बार अगर नाला बना होता है ना, तो इतनी जल जमाव भयंकर नहीं होता। वो रास्ता पानी जो है ना, इससे पहले भी वर्षा होती थी, हम जानते हैं। ये दोष ये माने इस बार बारिश हुई या इससे पहले बारिश हुई, इससे पहले हम लोगों को बचपन में देखा गया था कि इससे ज़्यादा बारिश होती। जब हथिया की बारिश आती थी ना, तो एक एक महीना हथिया का बारिश लगातार बरसते रहता था, फिर भी इतनी भयंकर घर में पानी नहीं घुसता था किसी भी व्यक्ति को। और बीच में कुछ दिन तक बारिश नहीं हुई, दस साल बारिश बंद हो गई। दस साल के बाद ये बारिश हुई तो दस साल में लोगों के दिमाग से ये डिलीट हो गया कि अब बारिश होगी ही नहीं। और जितने भी नल नाला थे, जितने भी पुलिया थे, या तो वहाँ पर कोई लोग ने घर बना लिया या फिर उसको भर दिया गया या तो वो जाम हो गया, जिसकी वजह से पानी इतनी आया और पानी निकल नहीं पाई। अगर वो पानी निकल जाता तो आज जनता के घर में पानी घुसने की कोई नौबत ही नहीं आती।
ये तो आप बता दिए कि लोगों द्वारा इंक्रोचमेंट कर दिया गया रोड नाला को, मुखिया या जिला परिषद के द्वारा क्या कार्य किया गया ये बताइए।
ये तो स्पष्ट दिखाई दे रहा है। अगर मुखिया तो हम और जिला परिषद के द्वारा अगर ये काम किया होता, अगर नल ये रोड को, नाला को अगर सफाई किए होते और हर जगह जो पुलिया सब था, पुलिया की अगर सफाई किया गया होता और जहाँ पर चिन्हित करके कि वहाँ पर पुलिया की ज़रूरत है, वहाँ पुल की ज़रूरत है, अगर ये बन गया होता तो फिर ऐसा नौबत ही नहीं आता।
इस पंचायत के जिला परिषद क्षेत्र की <clears throat> बेरोजगारी के बारे में कुछ बोल सकते हैं?
बेरोजगारी तो भयंकर है सर। जब से लॉकडाउन लगी है ना, इस लॉकडाउन में है ना, अगर सरकार अगर वो चावल नहीं दिए होते, गेहूं नहीं दिए होते है ना, तो लोग भूखे मर जाते। लेकिन सरकार ने जो चावल दिया है, जो गेहूं दिया है, इससे लोग अपना जीवन यापन किया है। भयंकर भुखमरी लगा हुआ है हर चीज़। जैसे अभी आप देखेंगे सब्जी का दाम देखेंगे, पेट्रोल की दाम देखेंगे, ये सब आसमान छू रहा है और इसका असर सीधे गरीब पर पड़ रहा है, है ना। आज जो है ना प्याज हम 25 से 30 रुपये खरीद रहे हैं, आलू 25 रुपये किलो खरीद रहे हैं, है ना। हरा साग सब्जी इतनी महंगी हो गई है, डेढ़ सौ एक सौ रुपये किलो बिक रहा है। ये गरीब कहाँ से कमा, वो अगर गरीब एक जगह कमाने जाते हैं तो उनको 300 रुपया मिलता है और 300 रुपया में उनकी एक टाइम की परवरिश नहीं हो पा रही है। फिर कैसे हम कह सकते हैं कि यहाँ की जो जनता है, गरीब बुरबा है, वो आगे की तरफ विकास करेंगे?
जी सर, अब आखिरी में आप अपने क्षेत्र की जनता से क्या अपील करना चाहते हैं?
कहना चाहता हूँ है ना कि हमें जिताएं। जो रेल इंजन छाप है सातवें नंबर पर नीलम देवी, उनको जिताएं और हम यहाँ की जनता के लिए है ना पूरी प्रयास करेंगे कि वो डेवलप कैसे हो, उनकी विकास कैसे हो, है ना, उनकी रोजगार कैसे मिले, उनकी शिक्षा कैसे आगे हो, क्योंकि मैं शिक्षा से हूँ, है ना। ये सारी चीज़ों पर है ना, उनकी हेल्थ को कैसे सुधारा जा सके, अरे ये सारी चीज़ों पर हम कार्य करेंगे।
आखिरी में Metro Bihar News और प्रकाशवाणी जिला परिषद क्षेत्र Vaishali के तमाम लोगों से एक ही आग्रह करता है कि अनेकों प्रत्याशी आते हैं, अनेकों जाते हैं, हर प्रत्याशी पढ़े लिखे होते हैं, वादा भी करते हैं, लेकिन आप उन्हें ही वोट दें जो आपके क्षेत्र की विकास की बात करे, क्षेत्र की विकास करे और आपके लिए सोचे, न कि अपने लिए सोचें। तो आप देखते रहिए Metro Bihar News प्रकाशवाणी। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।